हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पर आने के लिए। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, Indian Council Act 1892। देखो, इंडियन constitutional history का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Indian Council Act 1892। आज हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। देखो, इसके पहले सबसे पहले आप इस एक्ट को समझो, टॉपिक को समझो क्या लिखा हुआ है। Indian Council Act मतलब ये एक्ट 1892 में आया होगा और किसके लिए आया होगा, इंडिया में जो काउंसिल होगा उसके लिए। तो सबसे पहले हम लोग को ये समझना काउंसिल क्या होता है, है ना, क्योंकि ये एक्ट काउंसिल के लिए आया है ना, तो काउंसिल समझना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग बात कब की कर रहे हैं, 1892। उस टाइम हम लोग ब्रिटिश इंडिया थे, इंडिया उस टाइम ब्रिटिश इंडिया था। और ब्रिटिश इंडिया के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव को हम लोग बोलते थे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, या फिर उसका एक और नाम होता था वाइसराय। I hope आपको पता होगा, है ना। तो उस टाइम जो वाइसराय होते थे उसका दो काउंसिल होता था, एक लेजिस्लेटिव काउंसिल, दूसरा एग्जीक्यूटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में ही आज हम लोग ज्यादा काम करेंगे, है ना। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का होता था उसको हम लोग बोलते थे सेंट्रल लेजिस्लेचर। देखो नाम से लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेचर है, मतलब यहाँ पे क्या बनता होगा, कानून बनता होगा, लॉ बनता होगा, है ना। तो ये एक्ट किसके लिए आया होगा, इस काउंसिल के लिए आया है, ठीक है। तो ये एक्ट किसके लिए है, देखो नाम में ही इसका क्लियर है, काउंसिल। ये एक्ट किसके लिए होगा भाई, काउंसिल के लिए। तो ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल देख रहे हो, एग्जीक्यूटिव काउंसिल देख रहे हो ये, और उस टाइम इंडिया जो था, इंडिया की मैं बात कर रहा हूं कब की, 1892 की बात कर रहा हूं। उस टाइम थोड़ा आप पहले इंडिया को समझो, उस टाइम पे इंडिया कैसा था, है ना। उस टाइम इंडिया, ये देखो, ये पूरा कंप्लीट इंडिया हो गया, इसको हम लोग बोलते थे ब्रिटिश इंडिया। और ब्रिटिश इंडिया बहुत सारा प्रोविंस में बटा हुआ था, जैसे बंगाल प्रोविंस हो गया, अवध प्रोविंस हो गया, आगरा एंड अवध प्रोविंस बोलते थे, नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस हो गया, देखो यहाँ पे बॉम्बे प्रोविंस हो गया, एंड ये मद्रास प्रोविंस हो गया। तो ऐसे उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया बटा हुआ था और पूरे इंडिया के लिए गवर्नर जनरल होता था और हर एक प्रोविंस के लिए गवर्नर होता था। और गवर्नर का भी काउंसिल होता था दो, legislative council and executive council. उसी तरह से गवर्नर जनरल का भी होता था दो, legislative council and executive council. ये बेसिक स्ट्रक्चर था 1892 में इंडिया का। तो ये जो एक्ट आया था किसके लिए आया था, काउंसिल के लिए। ये लेजिस्लेटिव काउंसिल, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, ये सेंट्रल लेवल की मैं बात कर रहा हूं, पूरे इंडिया के लेवल की, और सेम उसी तरह से प्रोविंस के लिए भी आया था लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। देखो मैं आपको यहाँ पे एक टिप दे देता हूं इस पूरे लेक्चर को पढ़ने से पहले। इस एक्ट में सिर्फ और सिर्फ चेंजेस किसके लिए था, लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए। अब देखो एक बात यहां पे आप समझो, कोई भी एक्ट, कोई भी कानून, कोई भी लॉ कब आता है, कब आता है? आप खुद सोचो, मन में सवाल करो, कोई भी लॉ क्यों बनता है यार? सब सही बात है, लॉ क्यों बनता है? लॉ इसीलिए बनता है जब समाज में कोई प्रॉब्लम होता है, सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम होता है, उसके सॉल्यूशन के लिए लॉ बनता है। दहेज बहुत चरम सीमा पे था तो उसको बंद करने के लिए डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट आ गया। बहुत ज्यादा रोड पे एक्सीडेंट होता था उसको बंद करने के लिए मोटर व्हीकल एक्ट आ गया। तो सेम इसी तरह से उस टाइम पे कौंसिल्स में बहुत प्रॉब्लम हो रहा होगा या कौंसिल्स में कोई दिक्कत होगा, है ना। ये काउंसिल, एग्जीक्यूटिव काउंसिल की जो मैं बात कर रहा हूँ, लेजिस्लेटिव काउंसिल, इस काउंसिल की मैं बात कर रहा हूँ, इसमें ना प्रॉब्लम होगा। तो इसमें अभी मैं बात कर रहा हूँ ब्रिटिश इंडिया, ब्रिटिश इंडिया को इसमें प्रॉब्लम दिखा होगा तो उसको सॉल्व करने के लिए ब्रिटिश इंडिया एक कानून लाया, Indian Council Act 1892। देखो ये जो एक्ट आया ना, इससे पहले भी एक एक्ट आया था, Indian Council Act 1861। तो इस एक्ट में जो भी प्रॉब्लम होगा उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए ये एक्ट लाया गया। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया, कोई भी कानून कब बनता है, जब कोई प्रॉब्लम होता है तो कानून बनता है। तो आपको पहले यहाँ पे प्रॉब्लम समझना पड़ेगा कि Indian Council Act 1861 में क्या प्रॉब्लम था जो हमको ये एक्ट लाना पड़ा भैया। और देखो आप पढ़ रहे हो legal history, constitutional history, जब भी हिस्ट्री पढ़ते हो तो अपने मन में क्वेश्चन करा करो। क्वेश्चन करोगे आपको पढ़ने में इंटरेस्ट होगा। मेरे पढ़ाने का तरीका भी में से एक ये इंक्लूड होता है, मैं क्वेश्चन पूछता हूँ। देखो मुझे जब पढ़ना होता है ना, मैं अपने आप में क्वेश्चन करता हूँ कि हाँ भाई ये Indian Council Act क्यों आया, क्यों लाया, क्या जरूरत पड़ी है भाई लाने का। तो जब ये क्वेश्चन करोगे ना क्यों आया, कब आया, कहाँ आया, किसके लिए आया, तो आपको पढ़ने में मन लगेगा। आप यहीं पे क्वेश्चन करो क्यों आया, कैसे आया, किसके लिए आया, कौन लाया, ये जब सवाल करोगे ना आपको Indian Council Act 1892 पढ़ने में मन लगेगा। और मेरे पढ़ाने के टेक्निक में एक चीज और इंक्लूड होता है, टाइमलाइन। हिस्ट्री मैं पढ़ाऊं और टाइमलाइन नहीं पढ़ाऊं, ऐसा हो नहीं सकता है। तो जब भी आप, मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा, जब भी आप हिस्ट्री पढ़ते हो तो आप ना पहले टाइमलाइन को पढ़ा करो। टाइमलाइन पढ़ लोगे तो आपको बातें ना और अच्छे से क्लियर हो पाएगी, है ना। देखो यहाँ पे एक पूरा टाइमलाइन है, 1773 से कहानी स्टार्ट है यहाँ पे। देखो हिस्ट्री में टाइमलाइन पढ़ने से इंपॉर्टेंस ये होता है, अभी हम लोग कहानी पढ़ रहे हैं 1892 की, ठीक है। देखो आप 1892 में इससे पहले की घटना यदि आपको पता चल जाएगा, इवेंट इससे पहले का पता चल जाएगा, तो आपको पढ़ने में इंटरेस्ट होगा। देखो मेरा लेक्चर थोड़ा लंबा होगा, मैं पहले introduction बताऊंगा, फिर हम लोग चलेंगे एक्चुअल एक्ट पे। जिनको एक्चुअल एक्ट पे जाना, जो प्रोविजन पे जाना, आप स्किप कर दो, डायरेक्ट Time Stamp है वहां से चले जाओ। लेकिन यदि आपको पूरा समझना है बात को तो आपको बेसिक पढ़ना पड़ेगा, बैकग्राउंड पढ़ना पड़ेगा, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखो इससे प्रीवियस वीडियो हमें हम लोग पढ़ चुके थे 1861 के Indian Council Act में, बहुत डिटेल से मैंने उसमें डिस्कस किया है। यहाँ भी मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा, क्योंकि अभी मैंने जैसे बताया ना, जब प्रॉब्लम देखोगे तभी सॉल्यूशन पता चलेगा, है ना। तो क्या प्रॉब्लम था 1861 के एक्ट में, तो आपको पता, ये एक्ट बेसिकली बेस्ड है इसी पे, 1861 पे, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, ये दोनों पे बेस्ड है 92 का एक्ट, है ना।
चलो थोड़ा सा हम लोग पीछे चलते हैं। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया और आप देखे थे चार्टर ऑफ 1833 आया। इन दोनों चार्टर से लाके सेंट्रलाइजेशन कर दिया गया, पावर को सेंट्रलाइज कर दिया गया था, आपने पढ़ लिया था। फिर आप पढ़े चार्टर एक्ट ऑफ 1853। चार्टर ऑफ 1853 में आप क्या पढ़े थे? गवर्नर जनरल का पहले एक ही काउंसिल होता था, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, और चार्टर एक्ट ऑफ फिफ्टीन, सॉरी, 1853 में क्या करा गया, दो कौन-, दो काउंसिल बना दिया गया, एग्जीक्यूटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव काउंसिल, मतलब सेपरेशन कर दिया गया एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव को। और चार्टर एक्ट ऑफ 53 का मतलब 1853 का जो लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाया, मतलब दोनों को अलग कर दिया, ये काउंसिल बना के इसमें 6 मेंबर डाल दिया, ठीक है। काउंसिल बन गया, देखो यहाँ पे कौन सा काउंसिल बना, लेजिस्लेटिव काउंसिल, और इसमें कितने मेंबर, 6 मेंबर। आप बस इतना ही ध्यान रखो, अभी इधर डिटेल में पढ़ना है तो लेक्चर अवेलेबल है ऑलरेडी, जाके आप उसको पढ़ सकते हो। फिर देखो क्या होता है, 53 से थोड़ा आगे चलेंगे हम लोग। 53 के बाद हो जाता है 1857 में रिवोल्ट। उसके बाद हो जाता है, इस रिवोल्ट के बाद ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है 1858। इसमें आपने पढ़ा था कि कंपनी का रूल खत्म हो जाता है, क्राउन का डायरेक्ट रूल एस्टैब्लिशमेंट हो जाता है। दो पोस्ट बना था, वाइसराय का पोस्ट और सेक्रेटरी, पढ़े था ना, सेक्रेटरी फॉर स्टेट, चलो ये आपने पढ़ चुके। उसके बाद इंपॉर्टेंट हम लोग पढ़े थे Indian Council Act 1861। इसमें क्या था, Indian Council Act 1861 में देखो 53 में जो काउंसिल बना था ना, ये लेजिस्लेटिव काउंसिल जो बना था, लेजिस्लेटिव काउंसिल, इस काउंसिल में 6 मेंबर था, है ना। इस मेंबर को 6 जो ये जो आप देख रहे हो काउंसिल में 6 मेंबर, इसी मेंबर का साइज को बढ़ा दिया गया, इनलार्ज कर दिया गया काउंसिल को, और कितने मेंबर कर दिए गए भाई, 6 टू 12। अब क्या होगा, Indian Council Act 1861 के अकॉर्डिंग काउंसिल में कितने लोग हो सकते हैं भाई, काउंसिल में 6 से 12। मान लो यहाँ एक काउंसिल है, आप इसको समझ लो, किधर गया भाई पेन, हाँ मान लो ये काउंसिल है, इसमें 1861 के बाद क्या कर दिया गया कि अब काउंसिल में 6 से 12 लोग हो सकते हैं। उसके बाद अठारह सौ बिरानवे का एक्ट आया, कब, अच्छा देखो इसमें बीच में एक चीज ध्यान रखना, इंडियन नेशनल कांग्रेस 85 में, 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस बन गया। आज जो आप कांग्रेस पार्टी देख रहे हो ना, 1885 में उसका फॉर्मेशन हो जाता है। ये मैं क्यों यहाँ ऐड कर दिया, क्यों आपको बता रहा हूँ, थोड़ी देर बाद आपको समझ में आएगी, है ना। और उसके बाद देखो एक नया काउंसिल एक्ट आता है। देखो इस एक्ट में ही लिखा हुआ है काउंसिल, मतलब ये एक्ट किसके लिए आया होगा, काउंसिल के लिए। काउंसिल में बदलाव करने के लिए ही एक्ट आया होगा। तो मेंबर 6 से 12 कर देता है 1861, और अठारह सौ बिरानवे क्या करता है, इस मेंबर को बढ़ा के 12 से 16 कर दे, 10 से 16 कर देता है। अभी जो आप पढ़ोगे इस एक्ट में क्या होता है, काउंसिल का मेंबर बढ़ जाता है कितना भाई, 10 से 16। और इसके बाद एक और एक्ट आता है Indian Council Act 1909। यहां पे देखो 1909, जिसको हम लोग मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी बोलते हैं, उसका भी वीडियोस अवेलेबल ऑलरेडी, आप जाकर देख सकते हो।
इस, इसमें भी देखो काउंसिल एक्ट है, यहाँ भी काउंसिल है, तो ये तीनों एक्ट जो होगा, ये तीनों एक्ट किसके लिए होगा भाई? काउंसिल के लिए। और तीनों एक्ट में आप यही देखोगे कि नंबर जो होता है उसको इंक्रीज कर दिया जाता है, काउंसिल का जो नंबर है उसको इंक्रीज कर दिया जाता है। एक में आप देखें 6 से 12 कर दिया गया, फिर आपने देखा कि 10 से 16 कर दिया गया, फिर आप देखोगे 16 से 32 कर दिया जाएगा। 1919 के एक्ट में इसी काउंसिल के मेंबर को कितना कर दिया जाएगा भाई? इसको कर दिया जाएगा 16 से 60। चलो I hope आपको ये बेसिक क्लियर टाइमलाइन क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं Indian Council Act को, थोड़ा सा बात करेंगे Indian Council Act पे। Indian Council Act पे यदि बात कर लेंगे हम लोग तो आपको समझ में आएगा। और आप क्या पढ़े थे 1861 के बाद से, सॉरी अठारह सौ अंठावन के बाद से ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडिया में पावर को डिसेंट्रलाइज कर देती है, पावर बांटने लगती है। और आपने क्या पढ़ा था, 1773 के बाद से पावर को सेंट्रलाइज कर दी थी। और अठारह सौ अंठावन में जैसे अठारह सौ सत्तावन विद्रोह होता है, रिवोल्ट होता है, उसके बाद से ब्रिटिश गवर्नमेंट को समझ में आ गया कि पावर केंद्रित करने से, पावर सेंट्रलाइज करने से काम नहीं चलेगा, पावर को डिसेंट्रलाइज करना पड़ेगा। तो 1861 से पावर डिसेंट्रलाइजेशन हो जाता है। खैर वो मैं प्रीवियस क्लास में बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, आप देख सकते हो 1861 का काउंसिल एक्ट और अठारह सौ अंठावन का Indian government of India act भी देख लो आप, वीडियोस अवेलेबल है बहुत अच्छे से। जब आप, आपको ये सब एक्ट तभी समझ में अच्छे से आएगा जब आप पुराने वीडियोस को देखोगे, जब आप पुराने Indian Council Act 1861 को पढ़ोगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को, ये कंटिन्यूटी जब मेंटेन करोगे ना, आपको पढ़ाई करने में ईजी होगा। जैसे मैं यहाँ पे मान लो कुछ भी लिखता हूँ तो मेरे दिमाग में बैक एंड में चलता, अच्छा 1861 में ये हुआ था तो यहाँ पे ये चेंजेस हुआ, तो मुझे समझ में अच्छे से आने लगता। तो आपको भी आने लगेगा कब, जब आप प्रीवियस को अच्छे से पढ़ के आओगे तो। चलो ठीक है, 1861 में हम लोग चलते हैं, टाइम, चलो 1861 में हम लोग चलेंगे। अब 1861 की मैं थोड़ी सी बात करूंगा। 1861 में उस टाइम भी यह सीन था, गवर्नर जनरल जो होल इंडिया के लिए होगा और गवर्नर जो प्रोविंस के लिए होगा, मतलब प्रोविंशियल गवर्नर और सेंट्रल के लिए गवर्नर जनरल। गवर्नर जनरल का क्या हो गया, दो, दो काउंसिल हो गया, लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। आपने क्या पढ़ा था, 1861 में जो Indian Council Act आया था, इसके अकॉर्डिंग लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेजिस्लेटिव काउंसिल में एडिशनल मेंबर कितना हो सकते हैं, 6 से 12। और ये ले-, ये जो एडिशनल मेंबर होंगे इसको कितना, कौन नॉमिनेट करेगा, इसको नॉमिनेट वाइसराय करेंगे, ये आपने पढ़ा था। और एडिशनल मेंबर दो ग्रुप में बढ़ जाते थे, ऑफिशियल मेंबर और non official member. Official member जो ब्रिटिश मैन होते थे और नॉन ऑफिशियल जो इंडियंस होते थे, आपने ये पढ़ लिया था। और लेजिस्लेटिव काउंसिल में आप ध्यान रखो 1861 में फाइनेंस से रिलेटेड कोई डिस्कशन नहीं हो सकता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का क्या फाइनेंशियल काम है, जो काउंसिल है लेजिस्लेटिव काउंसिल एग्जीक्यूटिव काउंसिल से सवाल नहीं कर सकती है।
और पूछ भी नहीं सकती भैया कितना एक्सपेंडिचर है, कितना इनकम आ रहा है, कितना एक्सपेंस है, कितना खर्च है, कुछ नहीं पूछ सकती है। पावर ही नहीं था फाइनेंस से रिलेटेड कोई डिस्कशन। देखो प्रॉब्लम मैं बता रहा हूं, है ना, काउंसिल के मेंबर आपने देख लिया 6 से 12, और प्रॉब्लम क्या था कि फाइनेंस से रिलेटेड कोई डिस्कशन यहाँ पे नहीं होता था, ठीक है, ध्यान रखना आप इसको। उसके बाद देखो, अच्छा उस टाइम पे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कितने मेंबर थे, तो 6 मेंबर थे, ठीक है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में 6 मेंबर थे। प्रोविंशियल का ये, ये प्रोविंशियल का भी यही हाल था। और 1861 के एक्ट में प्रोविंशियल काउंसिल में, प्रोविंशियल काउंसिल में लेजिस्लेटिव काउंसिल को जो काम था इसका, देखो लेजिस्लेटिव मतलब लॉ मेकिंग, और इसको लॉ मेकिंग का पावर मिल जाता है 1861 में। ये हम लोग पढ़े थे 1861 में। और यहाँ पे मेन एक प्रॉब्लम क्या था कि आप देखो यहाँ पे मैं एक बार धीरे से समझ लो, आराम से सुनो मेरी बातों को। दो आप यहाँ पे काउंसिल देख रहे हो, पिक्चर देखो यहाँ पे, एक काउंसिल ये देख रहे हो, एक काउंसिल ये देख रहे हो, ये एग्जीक्यूटिव है। आपने पढ़ा था पोर्टफोलियो सिस्टम, मतलब यहाँ पे मान लो, चलो मैं दिखाता हूँ, मान लो यहाँ 6 मेंबर है एग्जीक्यूटिव में, दो दो चार दो छः, छः मेंबर हो गए टोटल। और ये छह मेंबर को एक एक डिपार्टमेंट अलॉट करा जाएगा। जैसे मान लो इसको लॉ डिपार्टमेंट दे दिया, इसको होम दे दिया गया, इसको फाइनेंस दे दिया गया, इसी तरह से सबको डिपार्टमेंट, हम्म, सबको डिपार्टमेंट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, सबको पोर्टफोलियो दे दिया गया है। अब आपको मान लो ये तो एग्जीक्यूटिव वाले हो गए, है ना, गवर्नमेंट ये हो गए। अब लेजिस्लेचर को, लेजिस्लेचर को मान लो कोई सवाल पूछना है इससे, तो सवाल ही नहीं पूछ सकते हैं, समझ रहे हो। और मान लो कि इनको ये भी जानना है कि क्या बजट रहा, कितना फाइनेंस, मतलब कितना इस बार खर्च हुआ, कितना इनकम आया, ये सब कोई डिस्कशन हो ही नहीं सकता था लेजिस्लेचर में। तो इन सारे प्रॉब्लम को सॉल्यूशन आपको मिलेगा Indian Council Act 1892 में। I hope ये कुछ बैकग्राउंड आपको अच्छे से समझ में आया होगा। थोड़ा सा बैकग्राउंड में हम लोग और आगे चलेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो अब यहाँ पर आप ये देखोगे इंडियन नेशनल कांग्रेस का भी रोल था इस एक्ट को लाने में, है ना। ये एक्ट लाने के पीछे इनका कैसे रोल था, ये प्रेशर डालते हैं कैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट पे, अभी हम लोग देखेंगे। देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 में फॉर्म हो गया था, 1885 में फॉर्म हो गया था। और जैसे ये फॉर्म, ये देखो ये पिक्चर यहाँ मैंने एक लगा दिया है जो कि फर्स्ट, फर्स्ट सेशन का ये पिक्चर है 1885 का। खैर देखो <clears throat> देखो उस टाइम की बात कर रहे हैं हम लोग। ये क्या करते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ब्रिटिश अथॉरिटी जो था उस टाइम इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया में, उसको एक कुछ सजेशन देते हैं कि देखो भैया आप जो आगे Indian Council Act लाओगे, अच्छा आपको पता है ना उस टाइम जो भी इंपॉर्टेंट लीडर थे वो किस में चले गए थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस, सब एक जगह हो गए थे।
जितने उस टाइम इंडियन नेशनलिस्ट लीडर थे सारे लोग इंडियन नेशनल कांग्रेस में थे। यहाँ पे देखो मैंने पिक्चर भी लगा दिया। तो ये लोग क्या करते हैं, कुछ सजेशन देते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट और कुछ डिमांड भी करते हैं, है ना। जैसे सजेशन आप डिमांड के रूप में इसको डिमांड भी आप लिख सकते हो, है ना। और कुछ सजेशन देते हैं और कुछ डिमांड करते हैं ब्रिटिश अथॉरिटी से कि अब जो आप Indian Council Act लाओगे उसमें क्या क्या आपको इंक्लूड करना है। ये डिमांड भी रखते हैं और सजेस्ट भी करते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट को। देखो क्या क्या ये बोलते हैं कि सबसे पहले आप जो एडिशनल मेंबर था, एडिशनल मेंबर को इंक्रीज कर दो। एडिशनल मेंबर आपको याद है ना? नहीं याद है तो मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। देखो लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो मेंबर होते थे उसी को हम लोग बोलते थे एडिशनल मेंबर। तो ये बोलते थे कि छः से बारह मेंबर जो है इस इतने से काम नहीं चलेगा और इसमें क्या करो, मेंबर को इंक्रीज करो। नेशनल कांग्रेस का आपको सजेशन ध्यान में समझ में आ गया होगा I hope, और आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो डिमांड था वो भी समझ में आ गया। और ये क्या बोलते थे, ये जो मैंने आपको बताया था ना, ये जो एडिशनल मेंबर थे इसको वाइसराय इलेक्ट करता, सॉरी नॉमिनेट करता था। तो इनका क्या कहना था, ये जो एडिशनल मेंबर को आप वाइसराय के द्वारा नॉमिनेट कराते हो रेदर देन आप इसको क्या कराओ, इलेक्ट कराओ, इनको इलेक्ट करना है। और ये क्या चाहते थे, अभी मैंने आपको बताया था फाइनेंस से रिलेटेड कोई डिस्कशन नहीं होता था कहाँ पे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में। तो भैया क्या होना चाहिए, लेजिस्लेटिव काउंसिल को पावर दो कि वहां पे फाइनेंस डिस्कशन हो सके, उनको क्वेश्चन पूछने का भी आप पावर दो। ये क्वेश्चन नहीं पूछ सकते थे, आपको पता है ना। और भी दो तीन चीजें ये लोग डिमांड रखते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस, जैसे कि सिविल सर्विसेज परीक्षा आप इंडिया में भी लो, इंडियन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन जो आप इंग्लैंड में लेते हो यहाँ भी लो, और मिलिट्री पे इतना ज़्यादा जो खर्च कर रहे हो आप उसको रिड्यूस करो, ये सब कुछ। देखो अब थोड़ा सा मैं आपको बताने वाला हूँ Indian National Congress British authority पे जो प्रेशर डालता है, डिमांड डालता है, तो क्या होता है उस टाइम का थोड़ा सा इतिहास में दो चार पाँच मिनट में आपको ख़त्म कर दूंगा तो अच्छे से आपको समझ में आएगा। उस टाइम के गवर्नर कौन थे, 1884 से गवर्नर यहाँ पे 1888 तक उस टाइम जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, जिसे आप वाइसराय बोल सकते हो, उनका नाम था लॉर्ड डफरीन, है ना, लॉर्ड डफरीन। चलो ठीक है। देखो ये जो लॉर्ड डफरीन थे ये क्या बिलीव करते थे, यदि इंडियंस रिप्रेजेंट करेंगे काउंसिल में तो इससे क्या होगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इंडियंस पीपल का सपोर्ट मिल पाएगा, ऐसा ये डफरीन बिलीव करते थे, है ना। तो ये अपने जब इनका टेन्योर था, जब ये गवर्नर जनरल थे इंडिया के वाइसराय थे, तो ये जाके बहुत बार ट्राई किए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, क्योंकि इनसे भी ऊपर होता था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, कि इसके जो इसका जो प्रपोजल है उसको मान जाए। और ये फिर क्या करते हैं, एक लेजिस्लेटिव काउंसिल <clears throat> ये चाहते थे बेसिकली लेजिस्लेटिव काउंसिल में रिफॉर्म हो, बदलाव हो, तो उसके लिए क्या करते हैं, एक कमेटी को अपॉइंट कर देते हैं। गवर्नर के पास तो बहुत पावर होता है, ये एक कमेटी के अपॉइंट कर देते हैं। और ये कुछ सर जॉर्ज, इनके कुछ तीन लोगों का कमेटी था जो कि बहुत सारा रिकमेंडेशन देती है, जो हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको नहीं पढ़ना। वैसे ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस दो तीन मिनट लगेगा, आप बस समझ जाओगे, है ना। तो फिर क्या होता है, देखो लॉर्ड डफरीन जो थे ये, ये चाहते थे यदि इंडियन पीपल का सपोर्ट मिल जाए, हम लोग इंडियन पीपल यदि काउंसिल्स में आ जाए तो इससे क्या होगा। और ये क्या चाहते थे, इलेक्टिव प्रिंसिपल। देखो, और ये चाहते थे क्या आ जाए, इलेक्टिव प्रिंसिपल। और ये चाहते थे यदि इंडियंस आ जाएंगे तो इंडियन काउंसिल का जो स्टेटस है वो और रेज हो जाएगा, और बड़ा हो जाएगा। लेकिन ये इलेक्टिव प्रिंसिपल जो चाहते थे, इलेक्टिव प्रिंसिपल मतलब कि लोग इलेक्ट करा जाए, इसमें पीपल्स जो आएंगे काउंसिल में वो इलेक्ट होके आएंगे। इस प्रिंसिपल को देखो, बस यहां तक समझो, ये चाहते थे कि बदलाव हो, इंडियन पीपल भी काउंसिल में आए, और फिर क्या होता है, ये इंडिया से चले जाते हैं। ये जो डफरीन साहब है ये इंडिया से चले जाते हैं। फिर इनके बाद इनको सक्सीड करते हैं लॉर्ड लैंड्स, जो भी है लैंडसोन इनका नाम था। ये एक नए यहाँ पे वाइसराय बन के आते हैं, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन के आते हैं। और उस टाइम सेक्रेटरी कौन थे, लॉर्ड क्रॉस, ठीक है। और लॉर्ड क्रॉस भी चाहते थे कि जो प्रोविंशियल काउंसिल है, प्रोविंशियल काउंसिल बड़ा हो, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल बड़ा हो, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल भी बड़ा हो, इनलार्ज करा जाए, मेंबर्स बड़ा हो। लेकिन ये भी ये प्रिंसिपल इंट्रोड्यूस करना नहीं चाहते थे। मतलब इलेक्शन वाला प्रोसेस जो है, इलेक्ट करके लोगों को लाया जाए ये प्रोसेस में। और आपने क्या पढ़ा था, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है वो क्या डिमांड कर रही थी कि आप जो मेंबर को नॉमिनेट करते हो वाइसराय के द्वारा, आप उसको इलेक्ट करके लाओ। तो इसी प्रिंसिपल को लॉर्ड क्रॉस सेक्रेटरी जो थे उस टाइम पे, वो बोलते थे कि नहीं, इसको अपोज करते थे और क्रिटिसाइज करते थे, ये डफरीन जो है ये क्या फालतू बात यहाँ पे कर रहे हैं, ऐसा ये क्रिटिसाइज करते थे कि अ, बिना होम गवर्नमेंट के पूछे हुए, मतलब इंग्लैंड में जो गवर्नमेंट है उसके पीछे बिना ही आप रिकमेंडेशन कर दिए दिस डेट, ये सब फालतू बात। और जो उस टाइम पे ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्राइम मिनिस्टर थे, मतलब ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जो थे उनका नाम था लॉर्ड सेलिबरी, ये भी बोलते हैं, खुल के बोलते हैं कि ये अच्छा नहीं सजेशन था डफरीन के द्वारा, इलेक्टिव प्रिंसिपल को एक, एक डेंजरस साबित हो सकता है, डेंजरस स्टेप साबित हो सकता है ये इलेक्टिव प्रिंसिपल इनके द्वारा। फिर secretary of state finally invite करते हैं यहाँ के वाइसराय को और बोलते हैं एक फ्रेश रिफॉर्म, मतलब प्रपोजल बनाइए, रिफॉर्म पे जो जो सुधार करना उस पर एक फ्रेश बनाइए। और फिर फाइनली देखो ये जो नए गवर्नर यहाँ पे थे लैंडसोन, इन ये एटीन एटी एटी नाइन में ये क्या करते थे, ये सजेशन को सपोर्ट कर रहे थे, ऐसा नहीं है कि नहीं कर रहे थे। जो भी प्रीवियस इनके द्वारा जो ग-, वाइसराय थे वो जो सपोर्ट, वो जो भी रिकमेंडेशन यहाँ पर उनका कमेटी दिया था या फिर जो गवर्नमेंट रिकमेंडेशन दी थी उसको सपोर्ट करते थे। ये भी चाहते थे कि लेजिस्लेटिव काउंसिल एक्सपैंड करे, बड़ा हो, प्रोविंस का ही, प्रोविंस का या फिर सेंट्रल, दोनों का जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो बड़ा हो। लेकिन ये चाहते थे कुछ इलेक्टेड लोग भी हो तो ठीक है, लेकिन नॉमिनेटेड लोगों ऑलवेज मेजोरिटी में हो। मतलब इलेक्टेड लोग हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो कम हो और नॉमिनेटेड मेंबर्स ज़्यादा हो, है ना, ये ऐसा बोलते हैं। फिर फाइनली उसके बाद क्या होता है, ये अपना मना लेते हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी एग्री कर जाता है, लेकिन फिर भी फिर वो क्या करता है, देखो ये, ये चाहते थे पार्टली इलेक्टेड और पार्टली नॉमिनेटेड। फिर से देखो, ये जो लैंड्स ओन थे, ये लैंड्स ओन जो वाइसराय थे, ये क्या चाहते थे भाई, ये चाहते थे मेंबर पार्टली इलेक्टेड हो, कुछ लोग इलेक्टेड हो और कुछ लोग नॉमिनेटेड हो, ठीक है। और इसमें क्या बोलते थे, नॉमिनेटेड मेंबर्स जो होंगे ये, ये ज्यादा होंगे किससे, इलेक्टेड से, ऐसा ये कहते थे। ये प्रपोजल लेके गए किसके पास, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मान गया कि हाँ चलो भाई हम लोग को काउंसिल बड़ा करना है, ठीक है, काउंसिल बड़ा करना है, ठीक है, लेकिन तुम जो ये बात कर रहे हो कि इलेक्ट करना है, ये इलेक्टिव प्रिंसिपल ये नहीं चलेगी, सिंपल। तो पूरा एक्ट में जब देखोगे आप तो कहीं पे उसमें इलेक्शन वाला प्रिंसिपल का बात नहीं करा गया है ना। चलो अब हम लोग अपना एक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, Indian Council Act 1892। फिर से मैं आपको बता दूं, ये एक्ट जो आया Indian national Indian council act 1892, ये एक्ट आने के बाद सिर्फ और सिर्फ चेंजेस जो हुआ है वो किस में हुआ है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में। ये एक्ट आने के बाद चेंजेस किस में हुआ, लेजिस्लेटिव काउंसिल, चाहे वो गवर्नर जनरल का हो मतलब सेंट्रल की बात हो या फिर प्रोविंशियल हो, ठीक है। सेंट्रल लेजिस्लेचर में भी सिर्फ सेंट्रल काउंसिल और sorry sorry central legislative council में चेंजेस और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में चेंजेस, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में नो चेंज। ये एक्ट आने से कोई चेंजेस इसमें नहीं हुआ, ठीक है, आप ध्यान रखिए ये बात को। और ये एक्ट का, Indian Council Act का मेन ऑब्जेक्ट क्या था, चलो हम लोग देखते हैं। इस एक्ट का मेन ऑब्जेक्ट ये था, लेजिस्लेटिव काउंसिल में नंबर जो है काउंसिलर का वो ज्यादा हो, दूसरा कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में डिस्कशन हो सके फाइनेंस पे, तीसरा यहाँ पे जो काउंसिल के मेंबर है उसको पावर हो एग्जीक्यूटिव काउंसिल से सवाल करने का। बस ये तीन चीजें, ये, अ, ये जो एक्ट आया था 1892 का, इसमें ये था मेन ऑब्जेक्ट यही था कि नंबर को इंक्रीज करा जाए और फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे डिस्कशन हो सके, और तीसरा गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछा जा सके। I hope ये आपको क्लियर होगा एम ऑफ द एक्ट।
<clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले एग्जाम में। बस आपको ये जो चार पांच लाइन देख रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप लॉ का पेपर लिखोगे legal history का, तो उसमें आपको ये लिखना है, ये पॉइंट लिखना है। 1892 का Indian Council Act आने के बाद सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में क्या-क्या चेंजेस हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये प्रोविजन है इस एक्ट का। इस एक्ट में क्या-क्या प्रोविजन था, एडिशनल मेंबर्स जो होंगे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उसमें क्या करा जाएगा, एडिशनल मेंबर को इंक्रीज करा जाएगा। तो इंक्रीज करके कितना कर दिया जाएगा भाई, तो मैक्सिमम 16 होगा और मिनिमम 10। तो not more than 16 and not less than 10। तो एडिशनल मेंबर लेजिस्लेटिव काउंसिल में, कौन सा लेजिस्लेटिव काउंसिल, सुप्रीम मतलब सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ठीक है, 10 से कम नहीं और 16 से ज्यादा नहीं। चलो मैं आपको ना इसको पिक्चर के माध्यम से यदि बताऊंगा तो आपको ज्यादा समझ में, समझ में आएगा। आप ऑलवेज पढ़े हो ना गवर्नर का दो council, legislative council and executive council. तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव में हमको कोई, हम लोगों को कोई छेड़छाड़ नहीं करना, जितना वो 6 मेंबर के थे लेजिस्लेटिव काउंसिल बस वैसे थे। इस एक्ट के आने के बाद उसमें नो चेंज, तो उसमें अपने को छूना नहीं है, अपने को चलना है कि सेंट्रल लेजिस्लेचर में क्या-क्या चेंजेस हुआ। चलो भैया इसको देखते हैं, है ना। चलो थोड़ा ऊपर करते हैं, ये पिक्चर लगाओ, देखो <clears throat> सबसे पहले आपने देखा सेंट्रल लेजिस्लेचर में जो मेंबर होते थे उसको हम लोग बोलते थे एडिशनल मेंबर, है ना। और एडिशनल मेंबर कितना कर दिया गया भाई, इस एक्ट, नया एक्ट ला करके 10 से 16 मेंबर हो पाएंगे, 10 टू 16 मेंबर हो पाएंगे। और एडिशनल मेंबर, एडिशनल मेंबर एक होता था ऑफिशियल मेंबर, है ना। Additional member was consist of 6 official member and 10 non official member. तो एडिशनल मेंबर में 6 ऑफिशियल मेंबर और 10 नॉन ऑफिशियल मेंबर, आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। नॉन ऑफिशियल मेंबर जो इंडियंस होते थे उसको हम लोग बोलते थे, ठीक है, इंडियंस को बोलते थे नॉन ऑफिशियल मेंबर। अभी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, सेंट्रल लेजिस्लेचर की बात कर रहे हैं। अब देखो ऑफिशियल मेंबर जो होंगे ये जनरली ब्रिटिश होते थे, जनरली क्या ब्रिटिश ही होते थे, ठीक है, ब्रिटिश होते थे। और इनको ये 6 मेंबर को नॉमिनेट कौन करेगा, वाइसराय। कौन नॉमिनेट करेगा भाई, वाइसराय, या बोल लो government, governor general of India. अब देखो यहाँ जो दस, 10 मेंबर है, यहाँ पे यहाँ जो 10 मेंबर है, 10 एडिशनल मेंबर है, इसको कौन करेगा भाई। देखो इस 10 को यहाँ पे मैंने पिक्चर भी लगाया है, आप पिक्चर से समझ सकते हो। यहाँ पे <laughs> 6 मेंबर मैंने लगाया। यहाँ पे देखो जब पिक्चर को आप गौर से देखोगे तो एग्जैक्टली 10 ही लोग हैं यहाँ पे। इस 10 में से आप देखो ये 5 लोग को नॉमिनेट करेगा वाइसराय। 5 लोग कहाँ से आएंगे भैया, इसको वाइसराय लाएंगे, वाइसराय नॉमिनेट करेंगे। अब देखो इसमें 4 लोग कहाँ से आएंगे, जब मैंने स्टार्टिंग में मैप बताया था आपको तो वहाँ पे मैंने आपको दिखाया था प्रोविंस, प्रोविंस दिखाया था ना, जिसमें कि मैंने आपको दिखाया था Bengal, Bombay, Madras and North Western province. तो चार मेंबर कहाँ से आएँगे भाई? चार मेंबर, ये जो आप देख रहे हो ये चार मेंबर आएँगे Madras, Bombay, Bengal and North West province से आएँगे। और आएँगे इसका क्या मतलब होगा? मतलब देखो Madras legislative council, Bombay legislative council, Bengal legislative council and North West province के लेजिस्लेटिव काउंसिल्स किसके द्वारा चूजन होंगे? Legislative council of Bengal, Madras, इनके द्वारा, ठीक है, ध्यान रखना। ये चार मेंबर जो होंगे, ये चार मेंबर जो नॉन ऑफिशियल मेंबर है, इसमें चार मेंबर कहाँ से किसके द्वारा चूज होगा? Legislative council of Madras, Bombay, Bengal, इनके द्वारा चार मेंबर आएगा, ठीक है। और एक मेंबर को कौन चूज करेगा? कलकत्ता चैम्बर ऑफ कॉमर्स, या बोल सकते हो चैम्बर ऑफ कॉमर्स कलकत्ता के द्वारा एक मेंबर नॉमिनेटेड होगा। आई होप यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आपने क्या पढ़ा अभी? सेंट्रल लेजिस्लेचर में एडिशनल मेंबर को, एडिशनल मेंबर का जो नंबर है उसको इंक्रीज कर दिया जाएगा। कितना? Not less than ten but not more than sixteen. उसमें आपने क्या देखा? Now it's consist of six official and ten non official additional member. देख लिया आपने ना, उसमें चार ऑफिशियल मेंबर कहाँ से आएँगे? नॉन ऑफिशियल मेंबर जिनको लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा चूज करा जाएगा, ये आपने देखा। देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज बता दूँ, लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा आ रहा है मेंबर कहाँ पे भाई? सेंट्रल लेजिस्लेचर में। देखो लेजिस्लेटिव काउंसिल से आ रहा है मेंबर सेंट्रल लेजिस्लेचर में। देख रहे हो आपको रिप्रेजेंटेशन देख रहे हो, इसका रिप्रेजेंटेशन कहाँ जा रहा है भाई? ये प्रोविंस का, मद्रास का प्रोविंस का, बंगाल प्रोविंस का, बॉम्बे प्रोविंस का, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस का रिप्रेजेंटेशन होने लगेगा अब सेंट्रल लेजिस्लेचर में। देखो यहाँ से लोग आएँगे तो अब जो मद्रास से लोग आएँगे सेंटर में, मद्रास से लोग जो आएँगे सेंटर में, वो मद्रास को रिप्रेजेंट करेंगे ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अपने को क्या दिख रहा है? रिप्रेजेंटेशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। एक तरह का यहाँ जो गवर्नमेंट बन रहा है लेजिस्लेटिव असेंबली में, कैसा बन रहा है भाई? देख रहे हो, रिप्रेजेंटेशन बढ़ रहा है ना। खैर चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग पढ़ेंगे लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में और डिटेल में पढ़ने वाले हैं हम लोग। चलो ये जब पीडीएफ जाएगा आप इसको एक बार अच्छे से देख लोगे तो आपका काम हो जाएगा।
देखो central legislative council, central legislative council <clears throat> मैंने आपको क्या बताया था, याद करो 1861 में सर, 1861 में फाइनेंस पे कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता था। ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है कोई क्वेश्चन नहीं पूछ सकता था इन लोगों से, है ना। लेकिन अब क्या हो गया, 1892 का Indian Council Act क्या करता है, ये अब से क्या होगा, Indian Council Act जो 1892 में आया कि अब से ये जो आप देख रहे हो लेजिस्लेटिव असेंबली, यहाँ पे अब फाइनेंशियल स्टेट पे डिस्कशन हो सकता है, फाइनेंस पे डिस्कशन हो सकता है। अब लोग पूछ सकते हैं, यहाँ डिस्कशन हो सकता है कि कितना खर्च आया, कितना रेवेन्यू आया है, कितना एक्सपेंडिचर रहा, इस पे बात यहाँ पे हो सकती है। दूसरा चीज कि लेजिस्लेटिव काउंसिल, आप पढ़े थे ना यहाँ पे इन लोगों को पोर्टफोलियो दिया गया था, याद है आपको, अभी मैंने अभी जस्ट डिस्कस किया। तो अब ये लोग सवाल भी पूछ सकते हैं, अब ये लोग सवाल भी, जैसे मान लो इस मेंबर से इसको सवाल करना है, ये एक पर्सन है, इसको सवाल करना है मान लो इससे, तो ये यदि सवाल करना चाहता है इससे, आप पढ़े थे ना 1861 में कोई ऐसा सवाल करने का सिस्टम नहीं था, लेकिन अब क्या है, अब सवाल आप कर सकते हो, लेकिन सवाल करने से पहले आपको 6 दिन का प्रायर नोटिस देना पड़ेगा। 6 दिन पहले आपको बताना पड़ेगा कि भैया मैं आपसे सवाल करने वाला हूं, ये ये सवाल होंगे, है ना। 6 दिन पहले आपको बता देना पड़ेगा कि ये ये सवाल होंगे। और इसके जो प्रेसिडेंट होंगे, मान लो ये इसका प्रेसिडेंट है, तो ये चाहे तो आपको डिसअलाउ कर सकता है कि आप ये क्वेश्चन नहीं पूछ सकते, और आपको रीजन भी नहीं देगा। ये आपको डिसअलाउ कर सकता है किसी क्वेश्चन के लिए, लेकिन फिर आपको ये रीजन भी नहीं देगा। तो इस एक्ट के आने के बाद एटलीस्ट ये तो हुआ कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में अब बात हो सकता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में फाइनेंस से रिलेटेड डिस्कशन यहाँ पे हो सकता है, अब ये लोग बैठ के बातचीत कर सकते हैं फाइनेंस से रिलेटेड, समझ रहे हो। और दूसरा एटलीस्ट ये लोग क्वेश्चन तो कर सकते हैं, है ना। और अभी भी इंडियंस को अलाउ नहीं करा गया है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, एग्जीक्यूटिव में अभी भी नहीं जा सकते हैं इंडियंस, लेकिन आपने क्या देखा था, एडिशनल मेंबर इंडियंस बन सकते हैं। चलो यहाँ तक I hope आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और हम लोग का जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है ये हो चुका है ख़त्म। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या चेंजेस हुआ है प्रोविंशियल काउंसिल में। I hope आपको प्रोविंशियल काउंसिल समझ में आ रहा होगा। प्रोविंशियल कौन सा काउंसिल, लेजिस्लेटिव काउंसिल। एग्जीक्यूटिव की मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, इस एक्ट में एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड कुछ था ही नहीं, है ना। और आपको पता है ना मैं प्रोविंस की बात कर रहा हूं, यहाँ पे बंगाल प्रोविंस, अवध और आगरा प्रोविंस हो गया, नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस हो गया, Bombay province and Madras province. अब मैं सिर्फ इस प्रोविंस की बात करूंगा, इन सब प्रोविंस में जो काउंसिल थे लेजिस्लेटिव काउंसिल, उसमें क्या बदलाव आया। लेजिस्लेटिव काउंसिल जो था उसमें क्या बदलाव आया, लेजिस्लेटिव काउंसिल में क्या यहाँ के लेजिस्लेटिव काउंसिल में क्या चेंजेस आया ये हम लोग देखेंगे। हम लोग इससे पहले क्या पढ़े, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में मेंबर को बढ़ा दिया गया था, एडिशनल मेंबर को बढ़ा दिया गया था, है ना। आपने ये पढ़ा ना, एडिशनल मेंबर को इंक्रीज कर दिया गया था। सेम उसी तरह से यहाँ भी एडिशनल मेंबर को इंक्रीज कर दिया जाएगा। हर एक प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, जैसे मान लो बंगाल लेजिस्लेटिव काउंसिल हो गया, बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल हो गया, तो यहाँ भी एडिशनल मेंबर को इंक्रीज कर दिया जाएगा। आई होप ये क्लियर होगा। और मैक्सिमम एडिशनल मेंबर कितना करा गया, 20 रखा गया। 20 से ज़्यादा किसी भी प्रोविंस में, यहाँ जितना प्रोविंस देख रहे हो किसी भी प्रोविंस में 20 से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं एडिशनल मेंबर। देखो पिक्चर में लगा देता हूँ ना, आपको क्लियर हो पाए बात। देखो यहाँ पे 20 मेंबर है और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं मेंबर, 20। ठीक है, पढ़े थे ना आप, गवर्नर का दो काउंसिल होता था, एक लेजिस्लेटिव एक एग्जीक्यूटिव, है ना। चलो ठीक है, अब हम लोग देखेंगे Bombay provincial legislation, Bombay provincial legislative council में एडिशनल मेंबर कितने थे, तो मिनिमम 8 हो सकते हैं, मैक्स टू मैक्स 20 हो सकते हैं। मद्रास में सेम 8 और maximum not more than 20 और not less than 8। Same इसी तरह से हम लोग थोड़ा और ऊपर जाएंगे, हम लोग कहेंगे north west province. North west province समझ में आ रहा है आपको? देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला जो एरिया देख रहे हो आप, ये वाला एरिया, जैसे पंजाब वाला एरिया, ये पंजाब देख रहे हो ना आप, पंजाब, ये सिंध, ये वाला जो एरिया देख रहे हो ये था नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस। चलो देखो नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस में कितना कर दिया गया, north west provincial legislative council में 9 से 15 और बंगाल प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 12 से 20 और अवध प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 9 टू 15 मेंबर हो पाएंगे। ठीक है, I hope यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आपने क्या पढ़ा था, मैक्सिमम कितने लोग हो सकते हैं, 20। अब ये 20 में 9 ऑफिशियल मेंबर होंगे, आपने पढ़ा था ना, additional member consist of official member and non official member, पढ़े थे ना आप। 9 कितने हो जाएंगे ऑफिशियल और रेस्ट नॉन ऑफिशियल। अब इसमें 6 जो होंगे, ये 6 कहाँ से, एक यूनिवर्सिटी, कॉरपोरेशन, 4 म्यूनिसिपैलिटी और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड से, और 5 नॉमिनेशन। ये सब बहुत इजी है। अब हम लोग चलते हैं आगे।
चलो हम लोग अब ये देखेंगे, लेजिस्लेटिव काउंसिल को भी इनलार्ज कर दिया गया था ये एक्ट ला करके, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। 1892 का एक्ट ला करके प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को इनलार्ज कर दिया गया था, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। देखो जैसे आप वहां पढ़े थे ना कि ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, अब यहाँ भी क्या हो सकता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो पॉलिसीज है उस पर डिस्कशन अब यहाँ भी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ भी काउंसिल, जैसे मान लो ये लेजिस्लेटिव काउंसिल है ना, मतलब ये काउंसिल अब इनसे एग्जीक्यूटिव वालों से सवाल कर सकते हैं, सेम सीन है यहाँ भी, और लेकिन आपको छह दिन का प्रायर नोटिस देना पड़ेगा। यहां भी जो प्रेसिडेंट होंगे, जो अध्यक्ष होंगे काउंसिल के, वो उनके पास पावर होता था, वो यदि वो चाहे तो आपको डिसअलाउ कर सकते हैं कोई भी क्वेश्चन पूछने से, है ना, बिना किसी रीजन को दिए हुए, ये पढ़ सकते हो। अब ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी अब बात हो सकती है क्या चीज से रिलेटेड, फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड। अब देखो ये लोग बात कर सकते हैं किसके लिए, अपने प्रोविंस के लिए, सिर्फ किसके लिए बात कर सकते हैं, अपने प्रोविंस के लिए। और प्रोविंस, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर जितना कंट्रोल है बस उसी के बारे में, ऐसा नहीं कि अपने औकात से ऊपर जाना है, सेंट्रल के बारे में आप बात नहीं कर सकते हो, आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट से सवाल कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सेंट्रल फाइनेंस से रिलेटेड कोई सवाल नहीं, आपको सवाल करना है, डिस्कशन करना है तो आप अपने प्रोविंशियल वाला बात करो भैया, है ना। एक चीज मैं वहां बताना भूल गया था आपको, और यहां मैं बता रहा हूं, यदि प्रोविंशियल गवर्नमेंट वाले कोई क्वेश्चन करते हैं, तो आपने ये देखा था कि क्वेश्चन पूछने का पावर मिल गया था अठारह सौ बिरानवे के बाद, क्वेश्चन पूछने का पावर मिल गया था। आप क्वेश्चन तो पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप एग्जीक्यूटिव वाले से क्वेश्चन पूछो, लेकिन यदि वो जवाब दे दिए तो दोबारा क्रॉस क्वेश्चन नहीं कर सकते हो आप। काउंटर क्वेश्चन जिसको बोलते हैं, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन जिसको बोलते हैं, फिर से जैसे एग्जाम में हम लोग एग्जाम देते हैं तो एक मान लो पेज एक्स्ट्रा लेना होता है तो बोलते हैं ना लोग सप्लीमेंट्री पेज, उसी तरह से जब मान लो एक क्वेश्चन आपको का आंसर मिल गया तो आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं कर सकते हो, दोबारा कोई क्वेश्चन काउंटर में नहीं कर सकते हो। जैसे आप मुझसे पूछे कि इतना एक्सपेंडिचर कितना हुआ, तो मैंने बताया कि इस बार 20 करोड़ रुपए खर्च हुआ। आप ये नहीं पूछ सकते हो कहाँ कहाँ कितना कितना आपने खर्च किया। एक सवाल आपने पूछना था, आपने पूछ लिया, बात खत्म। तो क्रॉस क्रॉस क्वेश्चन आप नहीं कर सकते, ठीक है, काउंटर नहीं कर सकते। चलो थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। देखो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, लास्ट वाला पॉइंट है, इसको हम लोग देख लेते हैं।
देखो इस एक्ट का एक फीचर हम लोग पढ़ने वाले हैं, विशेषता पढ़ने वाले इस एक्ट का एक फीचर क्या था इसमें। देखो कहीं भी ऐसा इस एक्ट में जब आप देखोगे तो ऐसा इलेक्टिव एलिमेंट इंट्रोड्यूस नहीं करा गया था किसी भी काउंसिल में। सॉरी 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 आप ये देखोगे तो इस एक्ट में कहीं भी ऐसा इलेक्शन या इलेक्शन वाला चीज नहीं लिखा हुआ था, इलेक्ट का बात नहीं करा गया था। लेकिन जब आप इस को एक्ट को पढ़ते हो तो इस एक्ट में आपको इलेक्शन का एलिमेंट दिखेगा। इस एक्ट में कहीं लिखा हुआ नहीं था कि इलेक्शन होगा, वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन जब ये एक्ट इंट्रोड्यूस हुआ तो आपको उसमें इलेक्टिव एलिमेंट्स नजर आएगा। जब आप काउंसिल को देखोगे तो इलेक्टिव एलिमेंट्स नजर आएगा। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। सेंट्रल लेजिस्लेचर याद है आपको? सेंट्रल लेजिस्लेचर में आपने देखा था चार मेंबर कहाँ से आते थे भैया, कौन इसको करता था? Madras, Bombay, North West Province and Bengal. देखे थे ना आप? तो मतलब देखो यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन हो रहा है ना इनका, तो कहीं ना कहीं तो नॉमिनेटेड है, सॉरी कहीं ना कहीं तो ये इलेक्टेड है, इलेक्टेड कहीं ना कहीं ये लोग है। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस एक्ट में कहीं भी आप इलेक्शन वर्ड नहीं देखोगे, लेकिन जब आप इस एक्ट को देखोगे तो वहाँ पे आपको नज़र ये चीज़ आएगा, है ना। यहाँ पे इलेक्ट हो रहा है ये चीज़ आपको नज़र में आएगा, लेकिन आपको ये चीज़ इनडायरेक्ट रूप में दिखेगा। देखो यहाँ इनडायरेक्ट में दिख रहा है ना, लेकिन यहाँ पे भी तो इलेक्ट हो रहा है, लेकिन ये इनडायरेक्ट रूप में हो रहा है। सेम इसी तरह से जब आपने देखा था प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में कुछ लोग इलेक्ट, कुछ लोग आते थे कहाँ से, याद करो, कुछ लोग को कौन, जैसे म्यूनिसिपल कम्युनिटी, म्यूनिसिपल कमिटीज, फिर लोकल बॉडीज, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, ये सब रिकमेंड करते थे कुछ लोगों को, तो वहाँ से ये आते थे। तो ये दोनों केस जब हम लोग देखते हैं तो हम लोग को ये सरासर नजर आ रहा है कि सर यहाँ पे, यहाँ पे इलेक्टिव एलिमेंट्स तो है। तो इसी एक्ट से ये जो आप देखोगे एक तरह से यहाँ पे इनडायरेक्ट इलेक्शन हो रहा है, इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो इस एक्ट से Indian Council Act 1892 ये क्या दिखाता है हम लोगों को, इनडायरेक्ट इलेक्शन। UPSC में कभी-कभी यहाँ से क्वेश्चन आता है, प्रीलिम्स में क्वेश्चन आता है कि इनडायरेक्ट इलेक्शन सिस्टम किस एक्ट के द्वारा इंट्रोड्यूस करा गया था, तो ये 1892 का एक्ट है। कौन सा act? Indian Council Act. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। ये लेक्चर ख़त्म हो चुका है और इसी तरह के legal awareness videos के लिए, लीगल सब्जेक्ट पे वीडियोस के लिए आप मुझे सबसे इंपॉर्टेंट होता है कमेंट। आप मुझे कमेंट करो, कमेंट करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मुझे पता भी चलता है कहाँ क्या प्रॉब्लम है, उसको कैसे सुधारना है। तो आप मुझे कमेंट करो। मेरा जो क्लास होगा एक लेक्चर के जैसा क्लास होगा। ये आप मैं समझना आया मैंने दस मिनट में पढ़ा के चल गया, नहीं, मैं पढ़ाऊँगा तो एकदम एक प्रॉपर पढ़ाऊँगा, पूरा नॉलेज मिलना चाहिए। आधा अधूरा ज्ञान मेरे से नहीं होता है, नहीं मुझे पढ़ा हुआ होता आधा आधा अधूरा, नहीं दिया हुआ होता है, ठीक है। तो इसी तरह के और भी आपको यदि फ्यूचर में पढ़ना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप कमेंट्स कर दो, मेरा दिन बन जाता है। Thank you so much for watching this video. फिर मिलते हैं इसी तरह की किसी और वीडियोज़ में।